हेलो बच्चों, डेली डोज में आपका स्वागत है। भैया आज आपके लिए हम लेकर आए हैं WBC को कैसे लर्न करें, जो टाइप्स ऑफ WBC हैं इनको हम कैसे लर्न करें। ठीक है, यहाँ पे हम कंपोजिशन के बेसिस पे आपको बताएंगे कौन सी WBC सबसे ज़्यादा है, कौन सी WBC हमारी बॉडी में लीस्ट कंसंट्रेशन में पाई जाती हैं। ये आपका हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछा जाता है, तो आज इसको हम क्लियर करेंगे। ठीक है भैया, तो आपको पता है हमारी बॉडी में जो ये ग्रेनुलोसाइट होती हैं इसमें WBC होता है, RBC होता है और प्लेटलेट्स होता है। ठीक है, और WBC डिफरेंट टाइप की होती हैं। ठीक है, तो जो WBC डिफरेंट टाइप की होती हैं इनमें किसका कंपोजिशन सबसे ज़्यादा है और किसका कंपोजिशन सबसे कम है, इसी के आधार पर हम याद करेंगे। देखिए जो न्यूट्रोफिल है ये हमारी बॉडी में लगभग 60% पाया जाता है और जो लिम्फोसाइट है लगभग ये 30% हमारी बॉडी में पाया जाता है। जो मोनोसाइट है ये 6% और जो इस्नोफिल है, इओसिनोफिल्स है ये 3% और जो बेसोफिल है वो 1% है। तो देखने से आपको पता चल जाता है न्यूट्रोफिल सबसे ज़्यादा 60% और बेसोफिल सबसे कम कितना 1%। ठीक है, आपको देखिए चार ऑप्शन दिया रहता है, उसमें से आपको चूज करना होता है, तो आपको ध्यान देना है। देखिए इसका ट्रिक है आपको never let me eat banana. एक बच्चा है वो केला खा रहा है लेकिन बोल रहा है never let me eat banana, मुझे कभी भी केला खाने मत दो। तो नेवर से जो स्टार्टिंग में है उनकी कंपोजिशन सबसे ज़्यादा, जो लास्ट में है उनकी कंपोजिशन सबसे कम। जो नेवर है उनकी कंपोजिशन सबसे ज़्यादा 60%। नेवर से आपको क्या याद करना है, न्यूट्रोफिल। लेट से आपको क्या करना है, लिम्फोसाइट। मी से आपको क्या करना है, मोनोसाइट। ई से आपको इओसिनोफिल्स और बनानास में बी से आपको बेसोफिल याद करना है। ठीक है, तो मैक्सिमम कंसंट्रेशन आपका न्यूट्रोफिल का है। किसका है बच्चा? न्यूट्रोफिल का मैक्सिमम कंसंट्रेशन है। और सबसे कम कंसंट्रेशन किसका है? बेसोफिल का। तो आशा करते हैं बच्चों आपको ये वीडियो लर्न हो गया होगा। कभी भी आपको एग्जाम में पूछेगा तो आप बता देंगे। और बेसोफिल जो बनाना से है उनका 1% है। ठीक है, एटलीस्ट आप जो मैक्सिमम है और जो मिनिमम है इसको याद कर लें। प्रीवियस लेक्चर में हमको, हमने आपको इसेंशियल और नॉन एसेंशियल एमिनो एसिड का ट्रिक बताया था। प्लीज़ उस वीडियो को देखें और अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करें। थैंक यू सो मच बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में नए कॉन्सेप्ट के साथ।